कि अब लोग मेरा थानल और टाइटल देखे समझ गए हैंगे आज मैं जा रहे हूं मंदिर मैं क्यों मंदिर जा रहे हूं आप लोग मेरा ब्लॉग लास्ट एंट तक देखो तब लोग को मालम होगा और अस लाओडी बारिश भी नहीं देया क्योंकि हमारा ट्र clarify मेरे पंच-छे दिनों से इतना बारिश दे रहा है पर अस पारिश नहीं देया अच्छा दूप दे रहा है अब भी और मैं अके लिए आई हूँ घर से क्यूंकि मंदिर में जाने के लिए कोई भी नहीं था तो गैस मेरे साथ बेहते हैं एक कपल जो कि आप लोगों को दिखाती हूं बहुत ही क्यूट है और वो लोग बात करहें थे बेंगरी से मुझी तो बेंगरी समस्में आतीया तैंटियम अब लोग लोग का किया बात कर रहे थे इ leche और एक मिला चल रहा है तो लोग और मियला की बारे में बात कर रहा था नगर दुला है बोलके तो फ्रेंट्स अभी हम लोग पहुँशने वाले हैं और दस पंटर मिनिट के बाद और दूर नहीं है मतरबारी टंपल जो कि त्रिपुरा सुंदरी मंदीर के नाम से भी जाना जाता है तो फ्रेंट्स मैं पहुँच गई हूँ अपनी डिस्टिनेशन पर जो कि त्रिपुरा सुंदरी मंदीर देखे गाइस इतना लोग है आज मैं लेटरली डर गई हूँ इतना दूप है प्लास इतना लोग है लाइन में खार रहना परेगा तो मैं सोच रही हूँ कैसा होगा कै परवा नहीं बगवान चाहता है तो सब पुछ अराम से हो जाएगा तो आप लोग देख सकते हो काईस मैं अगरबती और मंबती और प्रसाथ ले लिया है बगवान को बुग चराने के लिए और गाइस में क्या देखा जैसे ही मैं प्रशाथ लेके बाहर आ गई तो उदर म पहले से अच्छा है क्योंकि वह अदर आप लोग देख सकते हो ना वह क्या एक च्छत जैसा वह लोग कर दिया भी जब मैं पिछले बार आई थी तब वैसा नहीं था तो गाइस और रस्ता नहीं है मेरे पास तो मैं भी लाइन में आ गई हूं गाईस जब मैं लाइन में आ इतना बारिश दे रहा था लेकिन अचानक इतना अच्छा दिन मतलब दूब दे रहा है यकिन नहीं हो रहा है वह कहते हैं ना कि जब बगवान का बुलावा आयत तो रस्ता अपना आप साफ हो जाता है इसलिए शायद गी हुआ मेरे साथ भी और मैं आप लोग को बॉली थ आजितना ना देखी है घाईस मेरे के जैसा इतना लोग मैंने इतने वार आ अर्णे गास मेरे हिंदी हिंदी इतना बहुत हुआ दे Fold I hope मैं आप लोग को हिंदी से कुछ समझा पाते हूं या फिर आप लोग समझते हो मेरे हिंदी को इतना भी बूरी नहीं यह मझे जितना लगता है आप लोग को पिछे सावन आ रहा है वह डोल का वही तो वह सुनना बहुत पच्छा लगता है तो आप लोग को सुनों इंजोई करो मेरी तो अभी में थोड़ा रेस करने के लिए इधर बैठी हूं यह एक मनंदिर का सामने है इधर बैठी हूं मैं और आप लोग देख सकते हो यहां भी बहुत सरे लोग है क्योंकि इधर बच्चों का कुछ मतलब कुछ रिचुवल शायद पता नहीं मुझे इतना है जो लोग बंगाली लोग है बेंगोली लोग वो लोग का कुछ रिचुवल होता है शायद वो जो छुड़े बच्ची है उसको यहां पर लाके उसको मतलब सजा रहा है बच्ची को वो लोग मतलब सजा रहा है और लोग पटाफट से आये यहां पर आप लोग को जरूर सुकोन शान्ती मिलेगा और मुझे वीडियो बनाने में इतना शरम आ रही थी यार मैं क्या ही बोलो मैं मतलब केमरे में देखे बात ही नहीं कर सकती हूं बस मैं वीडियो शुट कर रही हूं अब लोग देख लो थोरा सा वीव अब लोग को दिखाती हूं पहले तो यहां से रस्ता नहीं था पहले तो उदर से रस्ता था जो मंदर के उस सरफ पीछे है दर से रस्ता था अभी तो मंतिकर इनुवेशन चल रहा है So friends, अब भी मैं आ गई हूं नीचे की तरफ मंदिर तो आप लोग को दिखा दी है अब भी आप लोग यहां नीचे भी देख सकते हो और आप लोग को मैं आज कुछ टिप्स दूंगी अगर आप लोग इस मंदिर में आते हो इस तरफ आते हो इस साइड में आते हो तो आप लोग बाहर से मतलब दुकान से कोई भी शॉप से अब लोग दस्रिवेकर जो बिस्किट मिलता है आप लोग वो लेके आए और यहां का जो मसली है टॉटोई से उनको खिला सकते हो दे सकते हो क्योंकि यहां पर भी बहुत चारे मिलते है वो लोग एक बोल में बिस्किट र बाहर आप लोग को बहुत फोल वाले मिलेंगे जो आप लोग को जबरदस्ति देने की कोशिश करेंगे अगर आप लोग को चाहिए तो आप लोग लेलो परवाय नहीं अगर आप लोग को नहीं चाहिए तो आप लोग उनको बोल सकते हो कि नहीं उनको नहीं चाहिए क्यों यह बहुत कॉसली होता है नहीं तो अपना गार्डन से फोल तोर के लाया और आप लोग को यह पॉन के पास भी कुछ लोग मिलेंगे जो एक बॉल लेके वो लोग कुम मतलब उसको जो टीका बोलते है तीका लेके खरे रहेंगे अगर आपको वो टीका लगाने है तो आपको जो मैं आप सभी को बोल रहा हूँ आप लोग प्लीज मिचे गलत मत संचो क्योंकि जो लोग फास्ट टाइम आ रहे हैं यहां पर फास्ट टाइम आएंगे उनलों को तो मैं अनलों को थोड़ी बस बोल दे रही है तो उसके बाद मुझे बहुत बुग लगी थी तो मैं खा मैं लोगी वाद में ही जिसा है पानीपुरी खा ली है और आप मैं आई हूँ फोटो लेने के लिए तो मैं फोटो ले रही हूँ मुझे यह 70 डिपीस का पड़ा तो मैंने फोटो ली है क्यूंकि मैं आज आप लोग को बगवान का दर्शन भी ने करा पाई तो यह है तो मैं आज दर्शन करी हूँ यह है वो माता आज बहुत लोग थाई सिर्या बलोग को माता जी का दर्शन भी नहीं करा पाई तो फ्रेंज आप आप सभी को मेरी बलोग अच्छे लगी होगी अगर अच्छे लगी हो तो प्लीज मेरी चैनल को सब्स्क्राइब और वीडियो को लाक शेर को में भी कर दो बाई गाई झाल होगी अप्रेंग टो तो युट को मेरी अषे लाई बलोग को में रहाई सब्सक्प्राइब अवी कर ईसे लाई स्टाइब ऑलोग को में बाई रहुते यूवी।